हेलो बच्चों, आज हम पाठ नौ, बंदर और गिलहरी कहानी को पुनः दोहराएँगे और इसके प्रश्न उत्तर करेंगे। पाठ नौ, बंदर और गिलहरी। बच्चों, आइए इस कहानी को पढ़ें और इससे संबंधित प्रश्न उत्तर को करें। एक बंदर पेड़ पर बैठा था। बंदर की पूंछ बहुत लंबी थी। इतनी लंबी थी कि ज़मीन तक लटक रही थी। एक गिलहरी ज़मीन पर उछल कूद कर रही थी। अचानक उसे पूंछ दिखाई दी। उसने सोचा, यह झूला कहाँ से आ गया? थोड़ी देर पहले तो नहीं था। वह पूंछ पर चढ़कर झूलने लगी। बंदर को गुदगुदी हुई। उसने नीचे देखा, वह हंसकर बोला, बहन गिलहरी, यह क्या कर रही हो? मुझे गुदगुदी हो रही है। गिलहरी चौंकी, बंदर भैया, यह तुम हो? मैं तो तुम्हारी पूंछ को झूला समझकर झूल रही थी। बड़ा मज़ा आ रहा था। और गिलहरी हंसती हुई पेड़ की डाली पर चढ़ गई। प्रश्न उत्तर। प्रश्न एक, पेड़ पर रहने वाले पाँच पशु पक्षियों के नाम लिखिए। उत्तर, गिलहरी, कौवा, बंदर, चिड़िया, तोता। प्रश्न दो, बंदर कहाँ बैठा था? उत्तर, बंदर पेड़ पर बैठा था। प्रश्न तीन, गिलहरी ज़मीन पर क्या कर रही थी? उत्तर, गिलहरी उछल कूद कर रही थी। प्रश्न चार, गिलहरी बंदर की पूंछ पर क्या करने लगी? उत्तर, गिलहरी बंदर की पूंछ पर झूला झूलने लगी। प्रश्न पाँच, गिलहरी को कैसा लगा? उत्तर, गिलहरी को मज़ा आया। प्रश्न छह, बंदर को क्या होने लगी? उत्तर, बंदर को गुदगुदी होने लगी। प्रश्न सात, कौन सा जानवर कैसी आवाज़ निकालता है? उत्तर, गाय रंभाती है, शेर दहाड़ता है, गधा रेंगता है, हाथी चिंघाड़ता है, कुत्ता भौंकता है और बकरी मिनमिनाती है।
प्रश्न आठ, सही गलत का निशान लगाओ। गिलहरी पेड़ पर उछल कूद कर रही थी। नहीं, गिलहरी ज़मीन पर उछल कूद कर रही थी। बंदर को गुदगुदी होने लगी। सही। गिलहरी हंसती हुई पेड़ पर चढ़ गई। सही। बंदर ने गिलहरी को ज़ोर से डांटा। नहीं, बंदर हंसने लगा था। बंदर की छोटी सी पूंछ ज़मीन पर लटक रही थी। नहीं, बंदर की पूंछ बहुत लंबी थी। धन्यवाद, आपका दिन मंगलमय हो।